नमस्कार, सुप्रभात। स्वागत एक बार पुनः आप सभी का आपके पसंदीदा कार्यक्रम Sabrang में। मित्रों, कहते हैं बचपन को कभी भूल नहीं जाना चाहिए, क्योंकि बचपन में जो हमने सीखा है, जो कहानियाँ सुनी हैं, वो सचमुच जीवन के लिए बहुत प्रेरक होते हैं। ऐसी ही एक बात हम सब ने बचपन में सुनी होगी कि एक चिड़िया डाली पे बैठी हुई थी और कह रही थी कि मैं उड़ना तो चाहती हूँ लेकिन उड़ नहीं पा रही हूँ। किसी ने कहा तुम्हारे पास तो पंख हैं, तुम क्यों नहीं उड़ पा रही हो? उसने कहा पंख तो हैं, उड़ना भी चाहती हूँ, लेकिन इस डाली ने मुझे पकड़ रखा है। प्रेरक सी बात थी। कहीं हम भी तो ऐसा नहीं करते कि हम जीवन में तो आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन इस व्यक्ति की वजह से, इस बात की वजह से मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ। यदि हम ऐसा सोचते हैं तो आज का सुवाक्य हमारे लिए ही है।
यकीन मानो, तुम्हें तुम्हारे सिवा आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक रहा। हम जो कुछ भी अनुभव करते हैं वह हमारे अपने विचारों और कार्यों का परिणाम है। हम सभी के पास एक अद्भुत महाशक्ति है जिसका प्रयोग करके हमें जो परिणाम मिल रहे हैं उसके अनुसार हम अपने विचारों, दृष्टिकोण और कार्य योजनाओं को बदल सकते हैं। इसलिए जब भी हम किसी संकट में होते हैं तो हमें केवल खुद के भीतर झांक कर हल ढूंढने की जरूरत है।
इस सुंदर सुवाक्य को सुनकर मुझे एक मल्टीनेशनल कंपनी में कराए गए वर्कशॉप की याद आ गई। वहाँ ये कराया गया कि जितने भी एम्प्लॉयज़ आए, एक बोर्ड पर लिखा उन्हें मिला कि जो आपसे बहुत घृणा करता था, जो आपके मार्ग में तुम्हें आगे बढ़ने से रोकता था, आज उसकी मृत्यु हो गई। आप उसके दर्शन कर सकते हैं अंदर जा कर के। हर एक सोचता सोचता जा रहा था कि कौन ऐसा व्यक्ति था, हाँ ये होगा, ये होगा, ये होगा। जब वो अंदर पहुंचते थे तो मुस्कुराते हुए फिर बाहर आते थे, क्योंकि अंदर एक बड़ा सा मिरर लगा हुआ था। और ये प्रेरणा दी गई उससे कि आप ही वो हैं जो अपने मार्ग में व्यवधान पैदा करते हैं। हमें भी देखना है मित्रों कि कहीं हम अपने आप को खुद ही अपनी सोच के कारण रोक तो नहीं रहे हैं। रुकना नहीं है, लेकिन आगे से आगे बढ़ना है, अपने लक्ष्य पर अपनी निगाहें, अपनी आंखें जमाए रखना है। मन की आंखों को तो जमाए ही रखना है, लेकिन तन की आंखों का भी हमें ध्यान रखना है। आज हम आपकी सेहत आपके हाथ में आंखों की ही बात कर रहे हैं।
Om Shanti. Good morning friends. सफ़ेद मोतिया, जिसे हम इंग्लिश में कैटरेक्ट भी कहते हैं, ये काफ़ी मात्रा में उम्र बढ़ती उम्र के साथ पाया जाता है। उम्र बढ़ती उम्र के साथ या डायबिटीज़ जिनको होती है, या स्टीरॉयड ले रहे होते हैं, या फिर जिनको बहुत ज़्यादा सन एक्सपोजर होता है, जैसे जहाँ धूप ज़्यादा होती है, कुछ ऐसे एरियाज़ हैं, और जिनको ब्लड प्रेशर है, मोटापा है, ज़्यादा मात्रा में टेंशन रहती है, बहुत ज़्यादा टेलीविज़न देखते हैं या मोबाइल को यूज़ करते हैं, तो ये कैटरेक्ट जो है बहुत सिंपल है इसका इलाज करना दोस्तों। इसके लिए हमें कुछ एक तो प्रिवेंशन इसके हम कर सकते हैं, जैसे अगर हमारी अगर एक तो सन एक्सपोजर, बहुत तेज़ धूप से हमें बचना चाहिए, सन ग्लासेस यूज़ कर सकते हैं। दूसरा, हमें अगर ब्लड प्रेशर है, डायबिटीज़ है, इसका सही इलाज कराएं। अगर हम ज़्यादा मात्रा में फाइबर, स्पेशली फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, सल ताज़ा फल और सब्जियां सलाद के रूप में ज़्यादा मात्रा में लें, जिसमें काफ़ी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, तो हम इसको प्रिवेंट कर सकते हैं। इसी तरह से अगर मोटापा कम कर लें, हम बहुत ज़्यादा तेज़ लाइट में ना तेज़ लाइट का यूज़ ना करें, क्योंकि कैटरेक्ट होने के बाद हमें ज़्यादा तेज़ लाइट चाहिए होती है, नंबर बदलते रहते हैं। तो आप नज़दीकी जो आपके साइट केंद्र हैं, आंखों के केंद्र हैं, उन पर जाकर के अपनी आँख चेकअप करा लें। और इसका ऑपरेशन बड़ा सिंपल है, सिर्फ पंद्रह दस से पंद्रह मिनट में ऑपरेशन हो जाता है, टाँका भी नहीं लगता है। और हम लोग लेंस भी इसमें बाद में चश्मा लगाने की भी आवश्यकता नहीं होती। लेंस लगाने से लेंस रिप्लेस कर दिया जाता है आर्टिफिशियल लेंस से, और आपकी विजन बिल्कुल नॉर्मल हो जाती है। तो दोस्तों याद रखें, हमें अपने देश को लगभग भारत में लगभग दस लाख लोगों को ये कैटरेक्ट होता है हर साल, और इसको हम प्रिवेंट कर सकते हैं। इसकी पर इलाज भी बहुत सिंपल है। तो अपने साथ साथियों को, दोस्तों को, अपने साथ वालों को ज़रूर इसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट करें और लोगों को अच्छी विजन प्रदान करें। ओम शांति।
तो अपनी आंखों का ख्याल रखें मित्रों, यदि हल्का सा भी धुंधलापन आना शुरू हो, कोई तकलीफ हो, तो ज़रूर चिकित्सक से सलाह लें। और हमारे डॉक्टर साहब ने भी हमें सुंदर सुंदर सी टिप्स दी हैं, उन पर भी हम ज़रूर अमल करें, क्योंकि आंखें होंगी तभी तो हम जो भारत दर्शन करते हैं spiritual India में, उन सुंदर स्थलों के दर्शन कर पाएंगे, राइट। आज मैं आपको लिए चलता हूँ केरल के एक बहुत ही प्रसिद्ध तीर्थ स्थल पर, जो अपने प्राचीनतम मंदिर के लिए विख्यात हैं, जहाँ गुरुवायूरप्पन जी विराजित हैं, जो बाल गोपाल के ही रूप हैं। इस स्थान को श्री कृष्ण का वास माना जाता है। जी हाँ, ये स्थान है गुरुवायूर। आइए चलते हैं।
गुरुवायूर मंदिर भारत के सबसे प्राचीन मंदिरों में से एक है। केरल के त्रिशूर जिले में स्थित गुरुवायूर को अक्सर दक्षिण भारत का द्वारका कहा जाता है। गुरुवायूर मंदिर गुरुवायूरप्पन को समर्पित है, जो श्रद्धेय हिंदू देवता विष्णु का एक रूप है। यह ज्ञात है कि मंदिर के पुजारी सुबह दो बजे गर्भगृह खोलते हैं और दोपहर की प्रार्थना की रस्म पूरी होने तक उपवास रखते हैं। दिलचस्प बात यह है कि गुरुवायूर मंदिर में लगभग छप्पन हाथी हैं, जो इसे नरबंदी एशियाई हाथियों की सबसे बड़ी आबादी का घर बनाता है। भगवान विष्णु के गुरुवायूरप्पन रूप की चार भुजाएं हैं, जिनमें शंख, सुदर्शन चक्र, गदा और कमल दिखाए हैं। ईश्वरीय ज्ञान के अनुसार विष्णु लक्ष्मी और नारायण का संयुक्त रूप है, जो एक पवित्र, शुद्ध और आदर्श पारिवारिक जीवन के लिए खड़ा है, जो वास्तव में सतयुग में मौजूद था। विष्णु एक ऐसी अवस्था है जिसे मनुष्य शुद्ध जीवन के कुछ सिद्धांतों को अपनाकर प्राप्त कर सकता है। ऐसे चार सिद्धांत हैं जो विष्णु के चारों भुजाओं में दर्शाया है। शंख दिव्य ज्ञान की घोषणा के लिए खड़ा है। जिस प्रकार शंख की ध्वनि आलसी लोगों को नींद से जगा सकती है, उसी प्रकार एक साधक का एक मुख्य कर्तव्य अपने साथियों को अज्ञान की नींद से जगाने के लिए ज्ञान का प्रसार करना है। सुदर्शन चक्र काल चक्र के माध्यम से अपने भीतर केवल अच्छाई देखने के लिए है। मैं सतयुग और त्रेता में देवता था। द्वापर और कलयुग में भक्तों ने मेरे लिए मंदिर बनवाए और मेरी मूर्तियों की पूजा करने लगे। कलयुग के अंत में शिव परमात्मा ने मुझे आध्यात्मिक पुनर्जन्म दिया और मैं एक शुद्ध ब्राह्मण बन गया। कालचक्र में स्वयं को देखकर मुझे अपने देवत्व की पहचान हो जाती है। गदा पांच विकार रूपी राक्षसों को नष्ट करने के लिए है और कमल पारिवारिक जीवन के भीतर पवित्रता बनाए रखने का प्रतीक है। आइए गुरुवायूरप्पन से साधना के महत्व और उसकी उपलब्धियों के बारे में जानें और आत्मखोज की यात्रा शुरू करें।
मित्रों, कहते हैं कि जीवन बहुत छोटा सा है, इसीलिए इसमें सारे अनुभव हम खुद ही नहीं कर सकते। उन अनुभवों को करके देखना, उसके लिए जीवन छोटा है। इसीलिए औरों के अनुभवों से भी हमें सीखना चाहिए, औरों के अनुभवों से भी प्रेरणा लेकर आगे बढ़ना चाहिए। और यही कारण है कि हम आपके लिए सुंदर सुंदर अनुभव ऐसे विशिष्ट जनों के लेकर आते हैं जिन्होंने अपने शिखर तक पहुंचने की यात्रा को हमसे शेयर किया है या हमें जीवन के कुछ सुंदर अनुभव, कुछ टिप्स देकर जाते हैं जो हमें भी आगे बढ़ने में मदद कर सकते हैं। आज हम आपके लिए सुंदर अनुभव लेके आए हैं श्री राकेश कुमार उपाध्याय जी का, जो कि भूतपूर्व चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर रहे हैं बी एस एन एल के। आइए सुनते हैं।
ग्लोबल हेडक्वार्टर्स है उसमें मुझे आने का अवसर प्राप्त हुआ है।
जी।
और मैं जो भी थोड़ा बहुत मैं पिछले दो तीन महीनों में ब्रह्मा कुमारीज संस्था के विषय में जान पाया हूँ, तो उससे मेरा निश्चित मत है कि ये जो प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिज्म होता है, स्पिरिचुअलिज्म के प्रति बहुत सी धारणाएं भी होती हैं, क्योंकि जो चीज़ दिखाई नहीं पड़ती उसके विषय में स्वाभाविक है कि आपका मन भटकेगा और भिन्न भिन्न तरह की भ्रांतियां भी संभवतः आएंगी आएंगी या जी जी।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। बिल्कुल, हाँ। जी, कि वो वो है, सत्य है या असत्य है। जी।
तो आ, मैं भी कह सकता हूं कि यद्यपि मैं स्पिरिचुअलिज्म से तो बहुत दिनों से जुड़ा हुआ हूं, किंतु इस तरह की भ्रांतियां दिमाग में लोगों के रहती हैं, मेरे दिमाग में भी थी।
हुँ।
किंतु मैंने जो पिछले दो तीन महीनों में जब से मैं थोड़ा बहुत इसके विषय में मैंने अध्ययन करना प्रारंभ किया है, तो मैंने ये पाया कि ये एक प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिज्म को का को स्प्रेड कर रहे हैं, माध्यम है ये।
जी। हुँ, हुँ। जी, जी।
और सबसे बड़ी बात यह है कि जो है आप अपने सामान्य कार्य व्यवहार को करते हुए भी किस तरह से अपने आप को सुधार सकते हैं, इस पर इनका एम्फेसिस रहता है।
हुँ। जी।
और अपने आप को सुधारना और अपने आप को जानने पर जो एम्फेसिस ब्रह्मा कुमारीज की है, मैं कहता हूं कि अगर कोई सिंगल पॉइंट मुझसे पूछा जाए कि इसमें क्या चीज़ जो मुझे अच्छी लगी, वो ये कि इसमें जोर इस बात पर होता है कि आप अपने आप को जानिए।
हुँ, हुँ। जी। हुँ।
मित्रों, ये सुंदर अनुभव हमारे विशिष्ट अतिथियों ने या तो ब्रह्मा कुमारीज़ के हेडक्वार्टर्स में आकर शेयर किए या फिर ब्रह्मा कुमारीज़ के केंद्रों में जाकर, क्योंकि उन्होंने ये अनुभव किया कि ऐसे स्थान हैं जो सचमुच हमारी अंतर आत्मा को जागृत करने वाले हैं, हम में नैतिकता का बल भरने वाले हैं। और इसीलिए हेडक्वार्टर्स और साथ ही अलग-अलग सेवा केंद्रों में जो ब्रह्मा कुमारीज़ के हैं वहाँ होने वाली सेवाओं को लगातार हम देखते हैं खुद को प्रेरित करने के लिए पीस न्यूज़ हाइलाइट्स में। आइए आज भी देखते हैं।
चार मार्च को यू के के लेस्टर में ब्रह्मा कुमारीज ने एक खास विदाई समारोह का आयोजन किया। ये समारोह लेस्टरशायर और रटलैंड के मुख्य कांस्टेबल साइमन कोल के लिए किया गया, जो कि यू के के सबसे लंबे समय तक सेवारत मुख्य कांस्टेबल थे। कार्यक्रम में महापौर, काउंसिल लीडर्स, अलग अलग धर्म नेता, पुलिस अधीक्षक, एशियाई कम्युनिटी के प्रेसिडेंट तथा सदस्यों के साथ एक सौ साठ हस्तियों ने भाग लिया। बी के मंदा ने अपनी शुभ प्रेरणाओं के साथ सभी को राजयोग मेडिटेशन भी कराया।
तो मित्रों, ये था आज का Sabrang, जिसमें हमने बहुत सारी बातें देखी, सुनी, समझी। और जाते जाते एक सुंदर सी और बात आपके पास छोड़ा जा रहा हूं, जिस पर चिंतन जरूर कीजिएगा। कहते हैं यदि शरीर से प्रेम है तो आप आसन करें, सांसों से प्रेम है तो आप प्राणायाम करें, आत्मा से प्रेम है तो आप ध्यान करें, और परमात्मा से प्रेम है तो आप समर्पण करें। प्रेम तो इन सभी से हमारा है और ये सभी चीज़ें हमें करनी है, तभी हम अपने संपूर्ण जीवन का आनंद ले सकेंगे। लेकिन समर्पण बहुत विशेष है मित्रों। कई बार हम बाहरी चीज़ों का तो समर्पण कर देते हैं ईश्वर पर, लेकिन अंदर जो भय है, अशांति है, दुख है या पास्ट का बोझ है, उसे अर्पित नहीं कर पाते। क्यों ना समर्पित होकर के चलें। मेरा जीवन तुझे अर्पण है, तेरा तुझको अर्पण, ये कहते हम आए हैं। यदि ये समर्पण भाव आ गया तो सचमुच जीवन आनंद से परिपूर्ण हो जाता है और हम बहुत हल्के होकर औरों के लिए भी प्रेरणा के स्रोत बन जाते हैं। इस पर ज़रूर चिंतन कीजिएगा और साथ ही जीवन को इस ओर लिए चलिएगा। इसी शुभकामना के साथ नमस्कार, ओम शांति।
जीवन के सब रंग, सब रंग, सब रंग।